हेलो, आज हम इस वीडियो में database management system के बारे में जानेंगे, जिसको कि DBMS बोला जाता है। इसके बाद इसके एडवांटेज के बारे में जानेंगे, डिसएडवांटेज के बारे में जानेंगे और इसके कार्य क्या हैं, DBMS की एप्लीकेशंस कौन सी है, DBMS के कंपोनेंट्स कौन से हैं, इसके बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जानेंगे database management system, इसकी डेफिनेशन के बारे में जानेंगे। इसकी डेफिनेशन है DBMS का पूरा नाम database management system होता है। तो ये DBMS की फुल फॉर्म है। इसके बाद है DBMS एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन है जिसका उपयोग database में डेटा को स्टोर करने, मैनेज करने, डिलीट करने और एक्सेस करने के लिए किया जाता है। इसके बाद है DBMS बहुत सारे प्रोग्रामों का एक समूह है जो यूज़र और database के बीच एक इंटरफेस की तरह कार्य करता है। इसके बाद है DBMS में बहुत सारी कमांड्स होती हैं जिसकी मदद से यूज़र आसानी से database को बना सकता है, database को मैनेज कर सकता है और database को डिलीट कर सकता है। तो ये database management system की डेफिनेशन है। DBMS के द्वारा यूज़र निम्नलिखित कार्य कर सकता है। तो इसमें पहला है यूज़र database को क्रिएट कर सकता है, डिलीट कर सकता है और मैनेज कर सकता है। दूसरा है यूज़र database में डेटा को स्टोर कर सकता है, डेटा में बदलाव कर सकता है और डेटा को डिलीट कर सकता है। तीसरा है यूज़र database में मौजूद डेटा को अपनी ज़रूरत के अनुसार एक्सेस कर सकता है। चौथा है इसके द्वारा यूज़र को database में रजिस्टर और मॉनिटर किया जाता है। आजकल जो database management system प्रयोग किए जाते हैं वह हैं डीबेस, फॉक्सप्रो, IMS, Oracle, MySQL, SQL तथा DB2 आदि। इसके बाद है advantages of DBMS। इसमें पहली है DBMS में डेटा को आसानी से खोजा जा सकता है। दूसरी है इसमें डेटा को आसानी से रिट्रीव किया जा सकता है। इसके बाद है इसमें यूज़र डेटा को बेहतर ढंग से मैनेज कर सकता है। इसके बाद है database management system में सुरक्षा बहुत ही अच्छी होती है, इसे कोई भी हैकर आसानी से हैक नहीं कर सकता। इसके अलावा इसमें वायरस आने का खतरा भी बहुत कम होता है। इसके बाद है इसमें डुप्लीकेट डेटा को स्टोर नहीं किया जा सकता है। इसके बाद है इसमें एक यूज़र दूसरे यूज़र को डेटा आसानी से शेयर कर सकता है। इसके बाद है इसमें यूज़र की प्राइवेसी और इंटीग्रिटी को बनाकर रखा जाता है। इसके बाद है इसमें यूज़र अपनी आवश्यकता के अनुसार डेटा का बैकअप कभी भी ले सकता है।
इसके बाद है, इसमें बड़ी मात्रा में डेटा को स्टोर किया जा सकता है। इसके बाद अगला लाभ है, इसमें एक ही समय में बहुत सारे यूज़र काम कर सकते हैं। तो ये DBMS की एडवांटेज थी। इसके बाद इसके डिसएडवांटेज के बारे में जानेंगे। तो DBMS की जो डिसएडवांटेज है वो है, पहली है इसमें हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की कीमत बहुत अधिक होती है। दूसरी है, कुछ database management system में काम करना कठिन होता है, इसलिए यूज़र्स को इसकी ट्रेनिंग देना आवश्यक होता है। इसके बाद अगली डिसएडवांटेज है, इसमें कभी-कभी बिजली फेलियर के कारण डेटा अपने आप डिलीट हो जाता है। इसके बाद अगली डिसएडवांटेज है, इसका डिज़ाइन काफ़ी कॉम्प्लेक्स होता है। इसके बाद अगली है, इसमें कई यूज़र एक समय में एक ही प्रोग्राम को एक्सेस करते हैं, जिसके कारण कभी-कभी कुछ डेटा को नुकसान होता है। तो ये DBMS की डिसएडवांटेज थी। इसके बाद हम यहाँ पे जानेंगे Applications of dbms। तो सबसे पहले है, इसका प्रयोग बैंक में कस्टमर की जानकारी, पेमेंट, अकाउंट की गतिविधियों, डिपॉजिट और लोन की जानकारी को स्टोर करने के लिए किया जाता है। इसके बाद है, इसका प्रयोग एयरलाइंस में टिकट बुकिंग और रिजर्वेशन के लिए किया जाता है। इसके बाद है, इसका प्रयोग कॉलेज और स्कूल में स्टूडेंट की जानकारी, कोर्स, रजिस्ट्रेशंस और टीचर की जानकारी को स्टोर करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद अगली एप्लीकेशन है, इसका प्रयोग फाइनेंस में स्टॉक, सेल्स और परचेज की जानकारी को स्टोर करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। इसके बाद अगली है, इसका प्रयोग सेल्स में कस्टमर, प्रोडक्ट और सेल्स की जानकारी को स्टोर करने के लिए किया जाता है। इसके बाद अगली है, इसका प्रयोग एचआर मैनेजमेंट में एम्प्लॉइज़, सैलरी, पेरोल और पे चेक आदि की जानकारी को स्टोर करने के लिए किया जाता है। इसके बाद हम जानेंगे Components of dbms कि DBMS के कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं। तो इसमें सबसे पहला है हार्डवेयर, दूसरा है सॉफ्टवेयर, तीसरा है डेटा, चौथा है यूज़र्स, पांचवा है प्रोसीजर्स। तो ये DBMS के कंपोनेंट्स हैं, इनको हम डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहला है हार्डवेयर। हार्डवेयर में हमारा कंप्यूटर सिस्टम आ जाता है, जो कि हमारे database को स्टोर करने तथा एक्सेस करने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसके अंतर्गत फिजिकल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जैसे कि computer, input output channels, storage devices आदि आते हैं। कंप्यूटर सिस्टम में डेटा को स्टोर करने के लिए ज़्यादातर हार्ड डिस्क का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद दूसरा कंपोनेंट है सॉफ्टवेयर। ये DBMS का सबसे मुख्य कंपोनेंट है। ये प्रोग्राम का एक समूह है जिसका प्रयोग पूरे database को कंट्रोल और मैनेज करने के लिए किया जाता है।
इसके अंतर्गत DBMS software, operating system और एप्लीकेशन प्रोग्राम्स आते हैं। database तथा यूज़र के मध्य DBMS सॉफ्टवेयर स्थित रहता है। ये बहुत ही आसान इंटरफेस प्रदान करता है, जिससे database में डेटा को स्टोर, अपडेट और रिट्रीव किया जाता है। इसके बाद अगला कंपोनेंट है डेटा। डेटा DBMS का एक मुख्य महत्वपूर्ण कंपोनेंट है। DBMS डेटा को स्टोर, प्रोसेस और एक्सेस करता है। database में पुराना डेटा, ऑपरेशनल डेटा और मेटा डेटा स्टोर रहता है। इसके बाद अगला कंपोनेंट है यूज़र्स। इसमें बहुत सारे यूज़र्स होते हैं जो कि ज़रूरतों के हिसाब से डेटा को एक्सेस करते हैं। प्रत्येक यूज़र्स की कैपेबिलिटी तथा ज़रूरत होती है, वह अलग अलग होती है। इसमें यूज़र्स निम्नलिखित होते हैं, जैसे कि पहला है database एडमिनिस्ट्रेटर, दूसरा है database डिज़ाइनर्स, तीसरा है एंड यूज़र्स, चौथा है एप्लीकेशंस प्रोग्रामर्स। इसके बाद अगला कंपोनेंट है प्रोसीजर्स। प्रोसीजर्स में database management system को यूज़ करने के रूल्स तथा इंस्ट्रक्शंस आते हैं। प्रोसीजर्स ये बताता है कि सिस्टम में database को किस प्रकार प्रयोग करना है, जैसे कि DBMS को इंस्टॉल और सेटअप करना, database लॉगिन करना, लॉग आउट करना, database का बैकअप लेना तथा database को हैंडल करना आदि। तो ये सब काम प्रोसीजर में आता है। तो ये DBMS के कंपोनेंट्स थे। तो इस वीडियो में हमने DBMS के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.